ऐसी सास हर किसी को मिले सास बहु का एक प्यारा रिष्टा बहु कहा मर गई? अंदर से आवाज आई जिन्दा हूँ माजी तो फिर मेरी चाय अभी तक क्यों नहीं आई? कब से पूजा करके बैठी हूँ? ला रही हूँ माजी बहु चाय के साथ भजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर मारोगी क्या? बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूँ सास ने कहा रहने दे अब बना दिया है तो खा लेती हूँ सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने? बहु माजी मुझे खपड़े दोने हैं मैं जाती हूँ बहु दरवाजे के पास छिपकर खड़ी हो गई सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खत्म कर दी बहु मुस्कुराई और काम पर लग गई दुपहर के खाने का वक्त हुआ सास ने फिर आवाज लगाई कुछ खाने को मिलेगा बहु ने आवाज नहीं दी सास फिर चिल्लाई पूखे मारोगी क्या बहु आई सामने खिचड़ी रख दी सास गुस्से से ये क्या है मुझे नहीं खाना इसे ले जाओ बहु ने कहा आपको डॉक्टर ने दिन में खिचड़ी खाने को कहा है खाना तो पड़ेगा ही सास मुझ बनाते हुए हाँ तू मेरी मा बन जा बहु फिर मुस्कुराई और चली गई आज इनकी घर पूजा थी बहु सुबा चाल बजे से उठ गई पहले सनान किया फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साफकी पकवान और भोज बनाया सुबा के दस बज गए अब सास भी उठ चुकी थी बहु अब पंडिजी के साथ भगवान के वस्त तयार कर रही थी आज ओफिस की छुट्टी थी उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू हुई सास चिलाती बहु ये नहीं है वो नहीं है बहु दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दोपहर के तीन बज गए थे आरती की तयारी चल रही थी पंडिजी ने सब को आरती के लिए बुलाया और सब के हातों में थाली दी जैसे ही बहु ने थाली पकड़ी थाली हातों से किर पड़ी शायद भोज बनाते हुए बहु के हातों में तेल लगा था जिसे वो पोचना भूल गई थी सारे लोग तरह-तरह की बाते करने लगे कैसी बहु है कुछ नहीं आता एक काम बे ठेक से नहीं कर सकती ना जाने कैसी बहु उठालाए एक आरती की थाले भी सम्हाल नहीं सकी उसके पते भी गुसा हो गए परसास चुप रही कुछ नहीं कहा बस यहीं बोलके छोड़ दिया सीख रही है सब सीख जाएगी धीरे धीरे अब सब को खाना परोसा जाने लगा बहु दोड़ दोड़ के खाना देती फिर पानी लाती करीब सतर असी लोग हो गए थे इधर दो नोकर और बहु अकेली फिर भी वे सारा काम बहुत ही अच्छे तरीके से करती अब उसकी सास और कुछ आस परोस के लोग खाने पर बैठे बहु ने खाना परोसना सुरू किया सब को खाना दे दिया गया जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं कर सकती पता नहीं मेरे बात कैसे ये घर समालोगी आस परोस वालों को तो जानते ही हो न साहब वो तो बस बहाना ढूंडते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब शुरू हो गए ऐसा खाना है ऐसी बहू है ये वो वगेरा वगेरा बिन का खाना हो चुका था अब बहू बरतन साफ करने नो करों के साथ लग कार्यक्रम रखा गया था बहु भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सास चोर से चिल्लाई मेरी नाक मत कटा देना गाना नहीं आता तुम मत गा वापस आजा बहु मुस्कुराई और गाने लगी सबने उसके गाने की तारीफ की पर सास मुफ उलाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कुराई और चली गई अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के ओफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगे उसका पती चिल्लाता थोड़ा बर्फ लाओ तो सास च तूट गई पती गुस्से में दो चापड अपनी पत्नियों को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की देखकर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग देखने लगे उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार प तो हमारी बेज़दी कर दी अब आसपडोस की ओरतों को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुमारी बहु ने कोई काम की नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दोश्री शादी करा दो छुटकारा पाओ इस गवार से सास उठी और अपने बे उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे कि उसकी माने घूरते हुए कहा चुप बिलकुल चुप यहाँ दारूपी ने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुम्हें पाटी करनी है कैसे संसकार दिये हैं तुमारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जरा इधर आओ चप्पल से मारूंगी अगर मेरी बहु को किसी ने एक शब भी कहा तो अरे पापी तूने उस लड़की को बस इसलिए मारा कि तेरी शराब की बोतल तूट गई पापी वो बच्ची सुबह चार बजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुबह से नास्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सबकी बाते सुनते हुए ताने सुनते हुए घर के काम में लगी रही तेरे यार दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी चूते से मारूंगी तेरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके यार दोस्त चुपके इसे खिसक लिये, अब सास बहु के कमरे में गई और बहु का हाथ पकड़ कर बाहर लाई, सब की सामने कहने लगी, किसने कहा था अपनी बहु को घर से निकाल के दूसरी बहु ले आना, जरा सामने आओ, कोई सामने नहीं आया, फिर सास ने कहा, तुम जानती भी क्या हो इस ल और बेटी इसलिए कभी-कभी मेरी दिल की भावनाएं समझ जाती है, मेरी दिन रात सेवा करती है, मेरे हजार ताने सुनती है, पर एक शब भी गलत नहीं कहती, ना सामने ना पीट-पीछे, और तुम कहते हो दूसरी बहु ले आऊं, याद है ना छुटकी की दारी, तुम ने चले गए थे, मेरी इसी बहु ने साथ दिनों तक तुम्हारे घर पर खाना पीना, यहां तक की तुम्हारे पैर दवाने जाती थी, और तुम इसे जाहिल बोलती हो, जाहिल तो तुम सब हो, जो कोईले और हीरे में पर्क नहीं जानते, अगर आइंदा मेरी बहु के बा सास ने एक प्लेट उठाई और भोजन परोसा, बहु के कमरे में खुद ले गई, सास को भोजन लाते देखा तो बहु ने कहा, अरे माजी आप क्या कर रही हो, मैं खुद ले लेती, सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा, दर मत, इसमें जहर नहीं है, मार नहीं डालोंग सास भी रो दी पहली बार, और कहा, चल खाना खाले, फिर मजाग करते हुए कहा, फिर मेरे पैर दवाने चले आना, और ये खयाल मन में मत लाना, कि सास पैर बोलती है, किसी दिन इसका गला दबा दूँ, क्योंकि कभी मैं भी यही सोचती थी, दोनों खुब हसने लगती है, दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, अगर कहानी अच्छी लगी हो, तो प्लीज इसे लाइक, शेयर, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,